All right, what's going on my lovely students out there? Welcome to Padhle Tenthies और पूरी आग के साथ में हम लोग आ चुके हैं वापस। प्री बोर्ड सीरीज बिल्कुल क्रिस्प रहेगी, इसके अंदर जो भी तुम्हारा कंसेप्ट पूरे चैप्टर का वो फटाफट कवर करवाया जाएगा, ताकि अगर तुम्हारी कल कल भी एग्जाम है, वह बोर्ड्स एग्जाम है, कुछ भी हो, उसके लिए तुम्हारे बिल्कुल एप्लीकेबल है। प्री बोर्ड्स के लिए, बोर्ड्स के लिए, दोनों के लिए ही बिल्कुल इक्वल एप्लीकेबल है। और अगर तुम्हें अपने जो लेक्चर्स हैं उनको डिटेल में पढ़ना है, ठीक है, कि मतलब भैया क्वेश्चंस भी करा रहा, मतलब ऐसा चाहिए कि भाई अगर हमने ये देख लिया और यहां पर जो दिया हुआ कंटेंट देख लिया, इससे बाहर हमको कुछ भी नहीं करना है, बस अगर तुम्हें वो एक वन शॉट जगह वाली चीज चाहिए <coughs> जहां पर तुम्हारे लेक्चर होंगे, तुम्हारे questions, DPP, weekly test, booklet, NCERT को डिकोड किया हुआ, उसके सॉल्यूशंस, उसके नोट्स, सब कुछ चाहिए, तो तुम लोग तबाही टेंथीज कोर्स के अंदर एनरोल कर सकते हो। ओनली फॉर 899 अवेलेबल है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे अगर तुम चाहो तो, ठीक है। उसमें थोड़ा तुमको बहुत सारे फीचर्स वगैरह मिल जाते हैं, बहुत सही सही चीज मिलती है, उसमें तुमको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। वो वीडियो के अंदर स्लाइड बताने वाला काम हम नहीं करते, ठीक है, तो वो चीज आगे तुम देख सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं power sharing. सिंपल चैप्टर है, बहुत कुछ नहीं है, सिंपल चैप्टर है, इतना छोटा सा है कि बहुत क्यूटली समझ में आ जाएगा, अ, मतलब बहुत स्कोरिंग भी है, शुरू से लेकर तक तुम समझ भी जाओगे। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं, जंप करते हैं चैप्टर के ऊपर। Power Sharing का मतलब क्या भाई, पावर को डिवाइड करना। देखो मेरे हाथ में पावर है, मेरे हाथ में सारी की सारी ताकत है, मैं अपने आप में अगर सारी ताकत रहे मेरे पास में, तो मैं दुनिया का सबसे बड़ा खतरनाक आदमी नहीं बन गया, मतलब मेरी जो इच्छा होगी मैं वो करूंगा, है कि नहीं। तो अगर मान लो, अगर हमारे हमारी सरकार भी ऐसी होती है, मान लो प्राइम मिनिस्टर के हाथ में सारी पावर है, वो जो चाहे वो कर सकता है, तो भाई ये तो बड़ी दिक्कत हो जाती। फिर तो एक, एक डेमोक्रेसी में या फिर एक राजा वाले रूल में क्या फर्क रह जाता है ना। तो ये चीज हमको समझनी थी, तो हमें क्या करना था भैया, पावर को शेयर करना है, पावर सबके पास में इक्वली बटी होनी चाहिए कि भाई किसी एक इंसान के पास में सारी पावर्स ना रहे, तो उसके लिए हमें पावर को डिवाइड करना है। इसलिए हमने Power Sharing नाम का चैप्टर इजाद किया। इसमें हम क्या देखेंगे, इसमें हम बेसिकली सिंपल सिनेरियो बता देता हूं। दो सिनेरियो देखेंगे, दो सिनेरियो देखेंगे दो कंट्रीज के। एक होगा बेल्जियम, आहा हा बेल्जियम चॉकलेट की याद आ गई, और दूसरा होगा श्रीलंका, किसी भी चॉकलेट की याद नहीं है, <laughs> ठीक है। तो दो कंट्रीज के एग्जाम्पल देखेंगे कि इन कंट्रीज में क्या क्या दिक्कतें आई और उन्होंने उसको कैसे Power Sharing से रिजॉल्व किया और किसने नहीं किया। तो कौन था बड़ा अड़ियल कि भाई मैं तो नहीं करूंगा, और कौन था इसमें से सही जिसने कर लिया और उसका काम बन गया। फटाफट डायरेक्टली जंप करते हैं, ज्यादा तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। Power Sharing बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है because it is the very spirit of democracy. बिना बिना Power Sharing के डेमोक्रेसी कैसे कहलाई जाएगी ना कोई भी कंट्री। भाई मान लो कि अगर किसी कंट्री मान लो डेमोक्रेसी पर प्राइम मिनिस्टर में सारी पावर है, उसकी जो इच्छा वो कर सकता है, तो भाई वो डेमोक्रेसी कैसे हुई, है ना। फिर तो राजा ही हो गया एक तरीके से, फिर तो वो एक डिक्टेटरशिप ही हो गई। डेमोक्रेसी वही होगा ना जिसमें पावर सब में इक्वली डिवाइडेड और वो खुद अपना डिसीजन ना ले पाए, मतलब खुद सिर्फ अकेला मिलकर डिसीजन ना ले पाए, ठीक है। तो इसके लिए Power Sharing बड़ी इंपॉर्टेंट थी। अब आते भैया केस ऑफ बेल्जियम के ऊपर। बेल्जियम नाम की एक कंट्री है, बेल्जियम एक छोटी सी कंट्री है यूरोप के अंदर। यूरोप बड़ी खूबसूरत जगह है, बेल्जियम उसमें और खूबसूरत जगह, कभी गए हो तो बताना। बाल पता नहीं मेरे ऐसे क्यों हो रहे हैं, बट एनीवेज इसकी जो पॉपुलेशन करीब करीब एक करोड़ है, <laughs> एक करोड़ है, इतने तो हमारे शहरों की पॉपुलेशन है जितनी इसकी पूरी कंट्री की है, ठीक है। कोई हंसने वाली बात नहीं है, ठीक है, बस पॉपुलेशन बढ़ा रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे। और shares borders with France, Netherlands, Germany, Luxembourg. तो ये जो तीन चीजें हैं ये तुम्हारे किसी भी आंसर में, तुमको अभी बताता हूं, तो मैं आंसर राइटिंग टेक्निक भी चलते थे सिखा देता हूं मैं। ये जो तीन है तुम्हारे किसी भी आंसर में तुमको स्टार्टिंग ऐसे ही करनी है। तुमसे केस ऑफ बेल्जियम या कुछ भी पूछा जाना जहां पर बेल्जियम वर्ड यूज हो, तो तुम ट्राई करो कि तुम्हें तीन पॉइंट स्टार्टिंग में लिख दो, तो जो चेक करने वाला व्यक्ति हो वैसे इंप्रेस हो जाएगा, ठीक है। बोर्ड में जब ये आंसर लिखोगे ये तीन पॉइंट देखेंगे तो वैसे इंप्रेस हो जाएगा, ठीक है।
तो थोड़ा बेल्जियम का ओवरव्यू दे देना। और फ्रांस, नेदरलैंड, जर्मनी, ये जब चार वर्ड्स लिखते हो ना तो भाई सामने वाले को लगता है कि हाँ तुम कुछ पढ़ के आए हो, मन से नहीं बत्ती मार रहे हो, ठीक है। चलो अब भाई एथनिक कंपोजिशन देखते हैं। एथनिक कंपोजिशन मतलब कि कितने परसेंट लोग कौन कौन से वैरायटी को बिलोंग करते हैं। तो जैसे हमारे यहाँ पे हम कास्ट से डिवाइड कर देते हैं, रिलीजन से डिवाइड कर देते हैं, रेस से डिवाइड कर देते हैं, जियोग्राफी से डिवाइड कर देते हैं, सेक्स से डिवाइड कर देते हैं, बहुत सारे डिवीजन होते हैं हमारे यहाँ पे। वैसे बेल्जियम के अंदर दो टाइप के मेनली डिवीजन थे कि भैया लैंग्वेज के बेसिस पर उन्होंने डिवाइड कर रखा था। तो मेनली दो टाइप के लोग थे बेल्जियम के अंदर जो अलग अलग लैंग्वेज स्पीक करते थे। एक तो था डच, डच स्पीकिंग यानी डच वाली डच भाषा बोलते थे, और एक थे फ्रेंच बोलने वाले, ठीक है, बहुत सिंपल बात है। 59% जो लोग थे वो डच स्पीकिंग थे, ठीक है, मतलब 15 पूरी कंट्री है बेल्जियम, बेल्जियम के पॉपुलेशन 1 करोड़ है, 1 करोड़ में से अप्रोक्सीमेटली 59% वर डच स्पीकिंग है जो येलो कलर के दिख रहे हैं, और 40% वर फ्रेंच स्पीकिंग जो फ्रेंच बोलते थे। अब डच बोलने वाले लोग रहते थे इन फ्लेमिश रीजन, ये बात ध्यान रखना, और फ्रेंच बोलने वाले रहते थे इन वेलोनिया रीजन। तो याद कैसे रखोगे, एफ एफ उल्टा, ठीक है, ऐसा मतलब कि फ्लेमिश जो है वहां पर फ्रेंच नहीं रहते थे, ठीक है, फ्लेमिश में डच रहते थे और फ्रेंच जो थे वो वलोनिया रीजन में रहते थे। दो रीजन अब तुम देखोगे मैप, ये मैप देखो छोटा सा क्यूट सा मैप है, इस क्यूट सा मैप के अंदर देखोगे तो मेनली दो डिवीजन है। ये जो लाल कलर वाले सारे ना ये सब फ्रेंच स्पीकिंग है, ठीक है, और ये वेलोनिया रीजन है लाल वाला, और जो येलो वाला है ये ध्यान से देखो तो ये कौन सा है भैया, ये फ्लेमिश रीजन है, डच, ठीक है, डच स्पीकिंग लोग जहां पर रहते हैं। तो ये 59% लोग यहां रहते हैं, 40% यहां रहते हैं। अब अगर तुम ध्यान से देखो तो बीच में तुम्हें ऑरेंज कलर का एक चीज दिख रही है, ये ऑरेंज कलर की जो चीज है ना ये एक्चुअली क्या है, this is the capital of Belgium which is which is Brussels. Brussels is the capital of Belgium, ठीक है। तो ये चीज समझ में आ गई। तो मेनली अब देखो, अब तुम बोलोगे भैया ये तो 99% है, बच्चों 1% कौन से, तो बच्चों 1% जो वो जर्मन स्पीकिंग है, जो बेचारे मतलब जो बहुत कम थे यहाँ रहते थे, ठीक है, ज्यादा कुछ नहीं था वो, ठीक है। अब ब्रुसेल्स का एथनिक कॉम्पोजिशन देखते हैं। भैया बेल्जियम का देख लिया, ब्रुसेल्स का क्यों देख रहे हैं? तो भैया इसलिए देख रहे हैं क्योंकि बेल्जियम पूरी कंट्री है, जैसे इंडिया है तो इंडिया पूरी कंट्री और उसमें दिल्ली है, तो तुम जनरली देखोगे कि इंडिया और दिल्ली में ऐसा बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं है उनके एथनिक कंपोजिशन में। जैसे इंडिया में लोग हैं ऑलमोस्ट उस टाइप के दिल्ली में भी है। पर यहां पर क्या उल्टी दिक्कत हुई, यहां पर दिक्कत ये हुई कि भाई फ्रेंच जो है वो पूरी कंट्री में तो माइनॉरिटी में है ना, पूरी कंट्री में तो सिर्फ 40% है, पर ये जो कैपिटल है इसके अंदर 80% फ्रेंच है। मतलब तुम सोचो जो पूरी कंट्री में माइनॉरिटी में है वो इस कैपिटल में मेजोरिटी में, वो भी 80% है, और 20% है डच। तो डच पूरी कंट्री की मेजोरिटी है और यहां की माइनॉरिटी है, तो ये तो बड़ी दिक्कत हो गई है ना। यहां पर क्या था कि डच स्पीकिंग जो पॉपुलेशन थी वो माइनॉरिटी में है और फ्रेंच यहां पर कौन है भाई। अब देखो दिक्कत क्या हुई कि फ्रेंच दो माइनॉरिटी में थी, मान लिया कि फ्रेंच माइनॉरिटी में थे, पर सबसे ज्यादा रिच और पावरफुल भी फ्रेंच ही थे, ठीक है। तुम सोचो कि डच स्पीकिंग जो लोग थे वो मेजोरिटी में थे, फिर भी उनके पास में कम पैसा और कम पावर थी एज कंपेयर टू फ्रेंच, ठीक है। तो इसके कारण तुम देखो कितना पेचीदा सा, ये नहीं है बहुत कंफ्यूज कंफ्यूजन क्रिएट करने वाले नहीं है। पहली बात तो भैया कि फ्रेंच और डच जो है, डच मेजोरिटी में है और फ्रेंच माइनॉरिटी में। दूसरी बात कि कैपिटल के अंदर फ्रेंच मेजोरिटी में, डच माइनॉरिटी में। तीसरी बात कि भैया जो फ्रेंच माइनॉरिटी में उनके पास में बहुत सारी पावर है, उनके पास में बहुत सारा पैसा है, तो, तो बड़ी दिक्कत वाली बात हो गई। तो इसमें इसके कारण क्या हो गया, 1950 से 60 के अराउंड टेंशन बढ़ने लगा। देखो हमेशा जब भी ऐसा होता है ना कि दो मेजोरिटी होती है और दो मे, मे, मेजर रिलीजन है, मेजर टाइप के लोग होते हैं, हमेशा टसल करते हैं पावर के लिए कि ज्यादा पावर किसके पास में आ गई।
अभी यहाँ पर फ्रेंच के पास में थोड़ी ज्यादा पावर और पैसा है, पर डच मेजोरिटी में है, तो डच अगर चाहे तो भाई हमला बोल देंगे तो फ्रेंच वैसे ही खत्म हो जाएंगे, पर फ्रेंच भी हम मतलब इस टाइप से क्या होगा, लड़ाई झगड़ा होगा और कुछ नहीं होगा, ठीक है। अब आते हैं भैया श्रीलंका पे। तो अभी इसको सॉल्व कैसे किया गया, देखो टेंशन तो बढ़ गया था, है ना, टेंशन का माहौल है और थोड़ा तो हमको सुलह करवानी है, तो सुलह कैसे करवाई गई वो हम समझते हैं आगे, पर पहले हम उसके पहले श्रीलंका का केस समझ लेते हैं, श्रीलंका का ओवरऑल लेते हैं। श्रीलंका क्या है भैया, अगेन ये तीन पॉइंट्स लिख देना किसी भी आंसर के अंदर, ये बहुत ही इंप्रेस करने वाले होते हैं इसलिए मैंने यहाँ पर डाल रखे हैं। Island nation on the south coast of Tamil Nadu, population दो करोड़ है, थोड़ी ज्यादा है, पर हमारे फिर भी इंडिया के आसपास भी नहीं आती है, इंडिया के तो भाई दो करोड़ हम आधे घंटे में बढ़ा लेते हैं, ठीक है। डाइवर्स पॉपुलेशन, इसकी भी डाइवर्स पॉपुलेशन है, क्या डाइवर्स है इसमें, चौहत्तर परसेंट लोग सिन्हाला स्पीकर्स हैं, सिन्हाला एक लैंग्वेज है, चौहत्तर परसेंट वो बोलते हैं, अठारह परसेंट आर तमिल स्पीकर्स, ठीक है, <clears throat> अठारह परसेंट आर तमिल स्पीकर्स। अब out of these Tamil speakers thirteen percent जो है वो नेटिव श्रीलंकन तमिल है, जो कि श्रीलंका के ही लोग हैं और तमिल बोल रहे हैं, और बचे हुए जो है वो इंडियन तमिल हैं, मतलब जो इंडिया से वहां पर है, अंग्रेजों के टाइम पे जिनको अंग्रेज इंडिया इंडिया से उठा के वहां ले गए होंगे किसी भी पर्पज से, मतलब मजदूरी करवाने के लिए किसी भी काम से, तो बचे हुए लोग वो हैं। तो श्रीलंका के अंदर भी बहुत डिफरेंस है, चौहत्तर परसेंट मेजोरिटी तो सिन्हाला लोगों की है, है ना, बचे हुए जो अठारह परसेंट लोग हैं वो किसके हैं भाई, वो तमिल स्पीकर है। उन तमिल स्पीकर में से भी कुछ श्रीलंकन तमिल से और कुछ इंडियन तमिल से, तो किसको पावर मिलेगी किसको पावर नहीं मिलेगी वो दिक्कत वाली बात है, ठीक है। तो Tamil natives of the country are called Sri Lankan Tamil. तो श्रीलंकन तमिल मतलब ये जो तमिल के नेटिव है। इंडियन तमिल जिनके फोर फादर्स हैं, दादा परदादा लोग जो हैं वो प्लांटेशन के लिए कॉलोनियल पीरियड के टाइम पे, यानी कि अंग्रेजों के टाइम पे यहाँ आ गए थे, तो वो हो गए। और Sri Lanka Tamil are concentrated in north and east of the country. तो देखो श्रीलंका का मैप है, इसके अंदर तुम देखो येलो कलर के सिन्हालीज हैं, मतलब जो सिन्हाला स्पीकिंग है, ऑरेंज कलर के ये जितने भी सारे दिख रहे हैं ये सब श्रीलंकन तमिल है, और जो ब्राउन कलर में इंडियन तमिल है, ठीक है। और बाकी तुम्हें और भी यहाँ पर आ, सारी चीजें, ये जो चारों के चारों यहाँ पर ये एक एथनिक कंपोजिशन देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब रिलीजियस कॉम्पोजिशन देखते हैं, तो हमने लिंग्विस्टिक देख लिया, लिंग्विस्टिक मतलब भाषा के ऊपर, लैंग्वेज के ऊपर। अब रिलीजियस कॉम्पोजिशन देखते हैं, तो रिलीजियस में अंदर जो मेजर जो जो सिन्हाला स्पीकिंग थे वो सब बुद्धिस्ट थे, ठीक है। बाकी मतलब इसमें भी बहुत सारे रिलीजन रिलीजियस डिवीजन है, ये सारी चीजें तुमको एक बार थोड़ी फैक्चुअल लेवल पे याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है, ताकि तुम एग्जाम में लिख पाओ। बाकी मैं तुम्हें समझा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर तुम लोग नया आने चैनल के ऊपर तुमको नहीं पता इसकी वाइब क्या, तो तुम लोग बहुत कुछ मिस कर रहे हो पहले तो जिंदगी में। यहाँ पर ना सर और मैडम वाली पढ़ाई नहीं होती है, यहाँ पढ़ाई बोल रहा हूँ, सर मैडम वाली पढ़ाई नहीं होती, यहाँ पर ना मस्ती मजाक होता है, ऐश होती है, और उस मस्ती मजाक का बाय प्रोडक्ट है कि तुम पढ़ भी लेते हो, क्योंकि मुझे पता है कि तुमको दोस्त वाली वाइब ज्यादा चाहिए, ऐसा नहीं कि भाई कोई हमको बिल्कुल सर जैसे पढ़ा रहा हो आके, ठीक है, तो वो चीज नहीं। और वही सेम चीज तुमको तबाही टेंथीज के अंदर भी मिलेगी, ठीक है। तो अगर तुम्हारी थोड़ी इच्छा है थोड़ी सीरियस प्रिपरेशन करने की स्ट्रक्चर तरीके से कि भैया यूट्यूब पे तो सौ डिस्ट्रैक्शन होते हैं और यूट्यूब पे थोड़े इतने रिफाइंड चीजें नहीं मिलती हैं, तो वहां पर तुम्हें सारी ऐसी चीजें मिलेंगी जिसमें तुम्हें मजा भी आएगा, कहानी के फॉर्म में बिल्कुल मस्ती मजाक नाच गा के तुम्हारा वो पहला कोर्स, मतलब इंडिया के अंदर शायद इससे अच्छा और नाच गाने वाला और मस्ती मजाक करने वाला कोर्स नहीं होगा जिसके अंदर तुम्हारी पढ़ाई भी बहुत सही तरीके से हो रही हो। तो तुम उसके अंदर एनरोल कर सकते हो। मैं एंड्रॉइड और वेब दोनों में से कर सकते हो, मतलब फोन पे भी चला सकते हो, ऐप के ऊपर पढ़ ले की जो ऐप है, और वेबसाइट पे कर सकते हो। अदरवाइज पढ़ ले के ऐप पे नोट्स तो है ही सही, चैप्टर के तो नोट्स तो तुम देख ही सकते हो फ्री में, पर उसके अंदर जो कोर है, उनका कोर्स है उसके अंदर बहुत सही सही कंटेंट है, तो वो भी देख सकते हो, ठीक है। चलो भैया, अब <clears throat> हमने ये देख लिया रिलीजियस कॉम्पोजिशन। अब दिक्कत क्या हुआ कि श्रीलंका जो है उसके अंदर मेजोरिटेरियनिज्म है, मतलब कि श्रीलंकन जो लोग हैं वहां के लोगों के अंदर एक आइडिया, मेजोरिटेरियनिज्म क्या होता है, एक आइडियोलॉजी, एक मान्यता होती है। जैसे हमारे इंडिया में कैसी मान्यता है कि भैया दस बजे से पहले घर आ जाओ, है ना, अब ये मान्यता है भाई, जरूरत थोड़ी दस बजे के बाद आओ तो कुछ हो ही जाएगा, पर ये मान्यता है। ऐसे श्रीलंका के लोगों की भी एक मान्यता थी।
वो एक आइडियोलॉजी थी, लोगों का दिमाग सेट था कि भैया हम तो मेजोरिटेरियनिज्म फॉलो करने वाले लोग हैं। तो मतलब श्रीलंकन लोगों के दिमाग में ये फिक्स था दिमाग में कि मेजोरिटेरियनिज्म नाम की एक चीज होती है और हम उसी को फॉलो करेंगे। इसका मतलब क्या होता है कि मेजोरिटेरियनिज्म मतलब नाम में समझ आ रहा है मेजोरिटी है ना, मेजोरिटी, मेजोरिटी आ रहा है इस नाम के अंदर। तो मेजोरिटेरियनिज्म का मतलब ये होता है कि जो भी टाइप के लोग, जो भी रिलीजन के लोग, जो भी लैंग्वेज बोलने वाले लोग हैं, जो भी कास्ट के लोग हैं, जो भी कलर के लोग मेजोरिटी में होंगे, पूरे देश पे राज उनका होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो लोग मेजोरिटी में है तो उनका राज होना चाहिए और बाकी सब जो है वो दबे हुए रहेंगे उनके सामने, ठीक है, तो वो लोग लीड करेंगे, ऐसी थॉट थी, ऐसी मेंटालिटी थी। अब 1948 में श्रीलंका इंडिपेंडेंट तो हो गई, तो इसलिए क्या हो कि सिन्हाला कम्युनिटी जो थी उसने गवर्नमेंट डोमिनेट कर ली फटाक से, क्योंकि वो तो मेजोरिटी में थे और उनके अंदर पहले से भावना थी कि भैया हम मेजोरिटी में तो हम ही राज करेंगे और किसी को नहीं करने देंगे, तो ये दिक्कत आ गई। अब डेमोक्रेटिकली गवर्नमेंट, अब देखो ये जो गवर्नमेंट थी डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड थी, मतलब कहने को तो डेमोक्रेसी थी, कहने को तो हमने वहां पर डेमोक्रेसी के थ्रू ही उनको इलेक्ट करवाया, पर यहां पर फिर भी इतनी सारी चीजें आई, इतने सारे मेजोरिटेरियन वाले चेंजेस आए कि लोगों ने वहां पर सिन्हाला सुप्रीमेसी एस्टेब्लिश करने की कोशिश की। मतलब दो डेमोक्रेटिकली थी इलेक्टेड गवर्नमेंट, ऐसा नहीं कि डेमोक्रेटिकली नहीं थी, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड थी, पर जो इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसने कुछ ऐसे पेच अपनाए, ऐसी ऐसी कुछ हरकतें करी जिससे क्या हुआ कि सिन्हालीज जो लोग हैं, जो सिन्हाला स्पीकिंग लोग हैं, वो ज्यादा, अ, उसमें ग्लोरी में रहे, वो ज्यादा सुप्रीम रहे और बाकी सब लोग दबे हुए फील करें। तो ये समस्या आ रही थी। तो इसलिए गवर्नमेंट ने क्या क्या स्टेप्स लिए, है ना, मतलब सरकार तो सिन्हाला लोगों की थी, सिन्हालीज की थी, और उनको था कि भैया हम तो मेजोरिटी में तो हम ही राज करेंगे, बाकी सबको नहीं आने देंगे। तो इसलिए उन लोगों ने कुछ ऐसे स्टेप्स लिए जिसके कारण वो सुप्रीम बनते गए। तो क्या क्या स्टेप्स है? पहला, 1956 में Sinhala was the only declared as the only official language of Tamil, ठीक है, only official language disregarding Tamil. मतलब कि उन्होंने क्या किया, वो आए उन्होंने बोल दिया कि भैया आज से इस देश की सिर्फ एक ही ऑफिशियल भाषा है जो है सिन्हाला। अब तमिल बोलने वाले तो बेचारे ऐसे हो गए कि हमारी भाषा को कोई महत्व नहीं है, हम क्या हम क्या फुद्दू लोग हैं, हम फालतू बैठे हैं यहाँ पे। तो इसलिए उनके दिमाग में पहले ही वो थोड़ी कम वाली भावना आ गई कि भाई हम इनसे थोड़े नीचे, हम इनसे थोड़े डरपोक हैं, है ना। और सिन्हाला जो था वो सुप्रीम हो गया कि भैया हमारी लैंग्वेज ऑफिशियल है, तुम्हारी कुछ नहीं, चलो निकलो यहाँ से, ठीक है। दूसरा, गवर्नमेंट जॉब यूनिवर्सिटी पोजीशन सिर्फ सिन्हाला लोगों को प्रेफर किया था, तो उसके लिए मतलब मान लो सरकारी जॉब है उसके लिए एक अच्छा स्किल्ड वर्कर आया जो कि श्रीलंकन सॉरी तमिल बोलने वाला है, और एक अच्छा है जो कि सिन्हाला बोलने वाला है, तो सिन्हालीज वाले को रख लिया जाएगा, मतलब सिन्हाला बोलने वाले व्यक्ति को रख लिया जाएगा, उनको प्रायोरिटी दी जाती थी। एक कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन जो थी देश के, जैसे इंडिया की भी है, तो उस कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर उन्होंने एक चीज ऐड कर दी है कि state shall protect and foster Buddhism, मतलब वो सिर्फ उनके रिलीजन को प्रोटेक्ट करेंगे और फॉस्टर करेंगे, मतलब उसके मंदिर बनाएंगे, बाकी सारे रिलीजन की कोई वो नहीं होगी, सिर्फ इनके रिलीजन के फेस्टिवल्स होंगे, इनके रिलीजन के वो होंगे, सेलिब्रेशन वगैरह होंगे, और बाकी सबको डिसरिगार्ड कर दे कि सिर्फ इस रिलीजन को हम प्रोटेक्ट करेंगे भाई, ठीक है। तो अब तमिल जो थे उनका तो उनका तो दिमाग खराब हो गया, उनको लगा कि भाई ये तो सब इनके हिसाब से, तो इस देश में हम क्या कर रहे हैं, तो इसलिए उन्होंने पार्टीज और स्ट्रगल्स लॉन्च कर दिए। क्या अब देखो ये क्वेश्चन बनता है, मैं तुम्हें अभी बता देता हूं, मैं इतने दो साल से देख रहा हूं, मुझे चीज पता है, ये एक सवाल बनेगा कि what was the major reason for, what was the major रीजन या what was the major objective of revolt of Tamils, तो ये तीन पॉइंट्स लिखने हैं। पहला कि भाई तमिल को भी ऑफिशियल लैंग्वेज दो, जैसे सिन्हाला को बनाया तो हमको फुद्दू नहीं है, हमारे भी बनाओ। दूसरा रीजनल ऑटोनॉमी, मतलब हमको एक देखो तुमको राज करना तुम कर लो, हमको इस देश के अंदर एक छोटा सा पार्ट दे दो जो कि सिर्फ हमारा हो, उस पर वो रीजनल ऑटोनॉमी होनी चाहिए, उसमें रीजनली ऑटोनॉमस होना चाहिए, मतलब कि ऑटोनॉमस मतलब कि हम हमारे हिसाब से चलाएंगे, उस पर और किसी के उंगली उसमें कोई और इंटरप्ट नहीं कर सकता, कोई उसमें काड़े नहीं कर सकता, ठीक है, तो वो हम हमारे हिसाब से चला रहे होंगे। तो ये चीज हमको दे दो, है ना, छोटा सा पार्ट दो, तुम चलाओ राज, हमको कोई दिक्कत नहीं, पर हमको एक छोटा सा पार्ट दे दो जहां पर हमारी रीजनल ऑटोनॉमी हो। तीसरा, हमको इक्वल अपॉर्चुनिटी चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कि हम जॉब मांगने जाए और तुम लात मार के भगा दो क्योंकि हम दूसरी लैंग्वेज बोलते हैं, तो ये चीज भी हमको नहीं जम रही। अब नाइनटीन एटीज तक बहुत सारी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन ने formed demanding an independent Tamil Eelam state in northern and eastern parts of Sri Lanka. मतलब बहुत सारे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन आई है ना जो तमिल के सपोर्ट में थी, और उन्होंने बोला कि यार हम एक तमिल एलम की डिमांड करेंगे। तमिल एलम, एलम को हम बोलते हैं इंग्लिश में स्टेट, है ना, मतलब नदर्न ईस्टर्न पार्ट में एक इंडिपेंडेंट स्टेट बना दो, चलो तुमको कुछ नहीं देना, तुम एक स्टेट बना दो हमारे लिए, ठीक है। पर ये जो तमिल की डिमांड थी इनको कुछ भी कंसिडर नहीं किया गया, एक भी बात नहीं सुनी गई, तो इसलिए जो लोग थे उनको तो लगा कि भैया हम तो यहाँ के हैं ही नहीं, हम तो आउटसाइडर वाली फील कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि हमारी तो कोई बात सुनी नहीं रहा यहाँ पे, ठीक है। चलो अब क्या हुआ कि ऐसे में, ऐसे में दोनों जब दो टेंशन बढ़ा है ना, तो तमिल स्पीकिंग वालों का भी बढ़ा और सिन्हाला वालों का बढ़ा। सिन्हाला अपने आप को सुप्रीम करने में लग गए और तमिल अपनी पावर्स को बचाने में लग गए, अपने आप को प्रूव करने में लग गए। तो इस चक्कर में क्या हुआ, जब दोनों ने एक दूसरे की नहीं सुनी तो हो गया एक ऐसी चीज जो कि किसी भी देश के लिए सबसे ज्यादा हानिकारक होती है, which is a civil war. Civil war is the worst thing that can ever happen to a country. एक देश दूसरे देश से लड़ता है वो तो बहुत गंदी बात होती है, पर तुम सोचो एक देश के अंदर ही लोग आपस में लड़ रहे हैं, हजारों लोग मर गए इसमें, इतनी, इतना खून खराब हो रहा है देश के ही अंदर के देश के ही लोगों का, जो कि एक ही देश के हैं। इससे ज्यादा भयानक क्या हो सकता है और, ठीक है। तो ये भयानक सिचुएशन किसी भी देश में ना आए, भगवान ना करे कभी ऐसा हो, पर ये श्रीलंका में हुआ। क्यों हुआ? क्योंकि इन्होंने power sharing नहीं की। इसका मेजर रीजन तो यही है ना भाई, सिन्हाला वाले जो थे अगर वो चाहते तो इज्जत से सबको बांट देते पावर कि भाई यार ठीक है हम मेजोरिटी में हैं, पर फिर भी हम तुमको ये ये पावर दे रहे हैं, तुमको तुम्हारी तुम्हारी लैंग्वेज तुमको डिक्लेयर करनी कर दो। ये ईगो प्रॉब्लम भी हो सकती है बहुत बड़ी कि भैया हम किसी और की क्यों करें, तो उस चक्कर में वॉर हो गया, लो भैया या तो ये काम कर दो या फिर ईगो के चक्कर में लड़ाई झगड़ा करा लो, तो वो चीज हो गई। अब अब हम देखते हैं कि बेल्जियम में क्या हुआ। बेल्जियम के लोग स्मार्ट थे, बेल्जियम के लोगों ने सोचा कि भाई यार लड़ाई झगड़ा हमको करना नहीं है, ठीक है, तो हम कुछ ऐसा चीज अपनाएंगे जिससे क्या होगा कि साथ में रह के रहें, ठीक है। अब बेल्जियम के अंदर rather than disregarding the difference government took measures to accommodate them. भाई सरकार को पता था कि डिफरेंसेस तो हैं, इनके कल्चर्स, इनके फेस्टिवल्स, इनकी लैंग्वेज, इनके लोग, इनकी सोसाइटी, ये अलग तो हैं, ये सरकार को पता था। पर सरकार ने सोचा कि या तो हम इनको अलग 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 करके इनको भिड़वा दें या फिर इनको साथ में अकोमोडेट कर दें। हम बोले कि भैया तुम भी अपने फेस्टिवल मनाओ, तुम भी अपना कल्चर फॉलो करो, तुम भी करो, सब साथ में मिलकर हो, है ना। तो सरकार ने ये सोचा, इन्होंने क्या किया, They recognized existence of cultural and regional differences, है ना, मतलब जो भी उनके कल्चरल डिफरेंस थे उनको उन्होंने एक्नॉलेज किया कि हाँ भाई हमारे बीच में डिफरेंसेस हैं, ठीक है भाई। जैसे मान लो कि कोई भी दो दोस्त हैं, अब वो दो दोस्त इस बात पे एग्री हो जाते हैं कि यार हम दोनों जो हैं हमारे बीच में ये चीज अलग है, मतलब तुझको ये चीज पसंद नहीं, मुझको ये चीज पसंद नहीं है, ये बात हम मान ली, चलो अब दोस्त बन जाते हैं, ठीक है। हम ये ये चीजें नहीं करेंगे जो तुमको नहीं पसंद है और ये चीजें करेंगे जो तुमको पसंद है, मतलब साथ में रहना है हमको कुल मिला के, है ना भाई। मान लो कि तुम किसी के साथ रूममेट हो, है ना, अब ये रूममेट वाला सिनेरियो हो गया। अब रूममेट में मान लो कि तुम्हारा जो दोस्त है वो कुछ दूसरी लैंग्वेज बोलता है और तुम दूसरी लैंग्वेज बोलते हो, तो मान लो कि जब तुम उस क्या तुम उसकी लैंग्वेज का या तो ऐसा कर लो या तो उसका मजाक उड़ा दो कि क्या कैसी भाषा बोल रहा है और वो तुम्हारी भाषा का मजाक उड़ा रहा है, तो या तो इस ये करके तुम लड़ाई झगड़ा कर लो, या फिर साथ में मिल जाओ कि हाँ भाई ठीक है तुम्हारी लैंग्वेज अपनी है तो तुम उस लैंग्वेज में अपने घर पर से बात करो, मैं इससे बात कर लूंगा और हमें कॉमन लैंग्वेज वापस बात कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं भाई, रहो तुम तुम्हारे हिसाब से, मैं मेरे हिसाब से रहता हूं। तो ऐसे में वॉर नहीं होगा, ऐसे में पीसफुली रहेंगे, प्यार मोहब्बत से रहेंगे, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूशन को चार टाइम अमेंड किया, मतलब चार बार वापस से उसको चेंज किया। एक बार चेंज किया उनको लगा यार इससे नहीं फायदा नहीं हो रहा है, दो बार किया, तीन बार किया, तो ऐसा चार बार उन्होंने चेंज किया जब तक उनको रिजल्ट नहीं मिला। और श्रीलंका वालों ने क्या किया, कुछ नहीं, लड़ाई की। तो यहां पर इन लोगों ने एफर्ट्स डाले, इन लोगों ने सोचा कि नहीं हमको सही तो करना है, तो उन्होंने चार बार चेंज किया। क्या क्या था भाई एलिमेंट्स ऑफ बेल्जियम मॉडल? सबसे पहले गवर्नमेंट के अंदर फ्रेंच और डच का इक्वल रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, ईगो वीगो सब हटा के, मेजोरिटेरियनिज्म हटा के, मेजोरिटी माइनॉरिटी हटा के, दोनों जो मेजर लैंग्वेजेस है उनका इक्वल रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। Many powers have been given to state government, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की कई सारी पावर्स को स्टेट गवर्नमेंट को भी दे दिया गया। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक सेंट्रल गवर्नमेंट ही सबको वो करेगी, जो छोटे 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 स्टेट्स होंगे ना एक बड़ी कंट्री के अंदर, इनके पास में भी अपनी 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 इंडिविजुअल पावर्स होंगे ताकि वो अपने स्टेट में अपने हिसाब से कुछ चीजें करवा पाए। Separate government in Brussels with equal representation of both community, मतलब कि उनको पता था कि ब्रुसेल्स के अंदर एक अलग ही सिनेरियो है, तो उन्होंने ब्रुसेल्स के लिए एक अलग ही गवर्नमेंट बनाई थी, मतलब एक गवर्नमेंट जो पूरे देश के लिए हो गई और स्टेट्स के लिए हो गई, और ब्रुसेल्स में कुछ अलग ही चेंजेस थे। अब इसमें भी ये मेक श्योर किया गया कि भले ही ब्रुसेल्स में फ्रेंच जो है मेजोरिटी में है, पर फिर भी पार्लियामेंट या फिर गवर्नमेंट के अंदर दोनों का इक्वल रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, तभी चीजें हाथ में हाथ डाल के चल पाएंगे, ठीक है। अब कम्युनिटी गवर्नमेंट भी इलेक्ट की गई है ना, मतलब क्या हुआ कि अपनी अपनी कम्युनिटी से डच वालों ने, डच की कम्युनिटी ने क्या किया और फ्रेंच, इन दोनों ने क्या किया कि अपनी अपनी एक इंडिविजुअल गवर्नमेंट भी इलेक्ट कर ली, जिसको कम्युनिटी गवर्नमेंट बोलते हैं। तो एक डच वालों की हो गई, एक फ्रेंच वालों की हो गई। तो इन दोनों से क्या हुआ कि जो इंटरनल प्रॉब्लम्स होती है, जैसे फ्रेंच वाले की कुछ इंटरनल प्रॉब्लम हो गई तो उसको सॉल्व कर सकते हैं, है ना, और बड़ी लेवल पर सॉल्व कर सकते हैं। मतलब सारे डच के और सारे फ्रेंच के लोग आपस में लड़े, इससे अच्छा कि डच वाले एक अपनी वो बना लें और फ्रेंच वाले अपनी बना लें और ये दोनों चीजें आपस में कोऑर्डिनेट कर लें, है ना। मतलब एज डिफरेंट अलग अलग लाखों लोगों की बजाय हम एक एक एंटिटी बना लेते हैं दोनों की, कि भाई एक जो है वो पूरे डच को रिप्रेजेंट कर रहा है और एक जो है पूरे फ्रेंच को रिप्रेजेंट कर रहा है, और फिर ऐसे करके कुछ प्रॉब्लम होती है तो रिजॉल्व हो सकती है, ठीक है। बहुत सारी कंट्रीज यूरोप की came together to form European Union with Brussels as headquarters. तो ये चीज इतनी अच्छी थी कि आसपास की जितनी भी कंट्रीज थी वो खुद ब्रुसेल्स के पास में आई, वो खुद वो खुद बेल्जियम के पास में आई कि हम ब्रुसेल्स में अपना हेडक्वार्टर बनाना चाहते हैं, यूरोपियन यूनियन बनाते हैं, है ना, यूरोपियन यूनियन बनाते हैं और ब्रुसेल्स में हेडक्वार्टर, जबकि बेल्जियम जो है वो छोटी सी कंट्री, पर फिर भी उसकी इतनी रिस्पेक्ट बढ़ गई, ठीक है। चलो, तो power sharing हमने कैसे देखा कि भाई बेल्जियम के केस में power sharing के कारण ये सब हुआ है, उन्होंने इक्वल रिप्रेजेंटेशन दिया, इक्वल पावर दी, इसी कारण हो पाया, अगर नहीं होता तो फिर नहीं हो पाता, ठीक है। तो power sharing क्यों होनी चाहिए? पहला तो इसका प्रूडेंशियल रीजन है, ठीक है, ये तुम्हारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, और एक है मॉरल रीजन। तुमसे दोनों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाएंगे कि what is the prudential reason and what is the moral reason of power sharing. तो सबसे पहला प्रूडेंशियल मतलब कि प्रैक्टिकल लेवल पे क्या डिफरेंस है, प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल लेवल पे क्या रीजन है कि power sharing क्यों होनी चाहिए, है ना। तो इसका प्रैक्टिकल रीजन ये है कि इससे क्या होता है कि कॉन्फ्लिक्ट कम हो जाता है, कॉन्फ्लिक्ट सॉरी कॉन्फ्लिक्ट कम हो जाता है। कॉन्फ्लिक्ट मतलब कि लड़ाई झगड़ा या जो टेंशन है, तनाव है, वो कम हो जाता है, है ना। अब जैसे श्रीलंका के केस में उन्होंने नहीं सुनी तो तनाव बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, पर बेल्जियम के केस में जब तनाव बढ़ा तो उन्होंने सोचा कि नहीं भाई इसको कम करना है, तो power sharing करो, तो तनाव कम हो गया, कम हो गया, कम हो गया। तो power sharing इसलिए करनी चाहिए क्योंकि इससे तनाव या फिर कॉन्फ्लिक्ट की संभावनाएं कम हो जाती है, बिल्कुल ही खत्म हो जाती है ऐसा नहीं कह रहा, पर कम जरूर हो जाती है। और मॉरल रीजन क्या है इसका कि भैया मॉरल, अब जैसे हमको पता है कि भाई रास्ते में कचरा रखा है, है ना, तो उसको हटाना क्यों जरूरी है, ताकि कोई बाइक वाला ना गिर जाए उस पर टकरा के। तो ये इसका प्रूडेंशियल रीजन है। एक मॉरल रीजन होगा कि नहीं यार भाई हम चूंकि इस देश के निवासी हैं तो हमारे अंदर इतनी भावना होनी चाहिए खुद के अंदर कि हम इसको गंदा ना होने दें, ठीक है। तो similarly moral reason power sharing का क्या है, वो ये है कि power sharing is the very spirit of democracy. Democracy सिर्फ तभी जिंदा है जब power sharing है, बिना power sharing के डेमोक्रेसी आत्मा बिना शरीर है, ऐसे बोलते हैं ना, मतलब बिना आत्मा का शरीर है, ठीक है, जिसके अंदर कोई लाइफ ही नहीं है, ठीक है। तो जल बिन मछली हो गई फिर डेमोक्रेसी इसके बिना। तो डेमोक्रेसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि power sharing जरूर होना चाहिए, ठीक है। अब भाई अलग अलग फॉर्म्स ऑफ power sharing देखते हैं। तो पहला है तुम्हारा हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। देखो बेसिकली प्रिंसिपल, सबसे पहला प्रिंसिपल है डेमोक्रेसी का power sharing, ठीक है। मॉडर्न डेमोक्रेसी में power sharing कई कई फॉर्म्स में होती है, मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ दो लोगों के बीच पावर शेयर है या दो स्टेट्स के बीच या दो कंट्रीज के, कैसा पावर शेयर हो गए, बहुत अलग अलग फॉर्म्स में है ना, बहुत सारे अलग अलग फॉर्म्स में। मतलब कि भाई कुछ डिसीजन कोई कुछ डिसीजन की पावर किसी और के पास रहेगी, किसी डिसीजन की पावर किसी और के पास रहेगी। तो सबसे पहला होता है हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन। हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है कि पावर जब वो हॉरिजॉन्टली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब अपना अपना इंडिपेंडेंट सब काम कर सकते हैं ना, इस टाइप से। जैसे कि एक ऑर्गन ये हो गया, दूसरा ऑर्गन ये हो गया और तीसरा ऑर्गन ये हो गया, ठीक है। तो इसमें ऐसा नहीं है कि भाई ये वाला इस पे राज कर रहा है, ये वाला इस पे राज कर रहा है, नहीं, तीनों अपना अपना काम कर रहे हैं और कोई किसी के ऊपर नहीं है, मतलब कोई किसी का हेड नहीं है, ठीक है। तो ये कब होता है, जब हम लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के बीच में पावर शेयर करते हैं, है ना। तो हमारे भी लेजिस्लेचर होता है, है ना, लेजिस्लेचर क्या करता है, लॉज बनाता है, एग्जीक्यूटिव क्या करता है, उन लॉज को एग्जीक्यूट करने की कोशिश करता है, और जुडिशरी क्या होता है, वो इंडिपेंडेंट ऑर्गन होता है, वो सॉरी इंडिपेंडेंट ऑर्गन होता है, वो अपने हिसाब से काम करेगा और कहीं भी कोई दिक्कत आती है तो बिल्कुल बिना जजमेंट के सही डिसीजन देगा, ठीक है। अब हर मॉर्गन, अब देखो जब एक क्वेश्चन ये भी बनता है हमेशा, देखो मैं बार बार इतने क्वेश्चन करा चुका हूं, मुझे पता है, मैं बार बार तुम्हें बता रहा हूं। एक क्वेश्चन ये बनेगा कि विच विच डिस्ट्रीब्यूशन हैज, मतलब which distribution is based on the fact की या based on the thought that each organ maintains a system of checks and balances. तो अगर तुम्हें चेक्स एंड बैलेंसेस वाला क्वेश्चन आता है कहीं भी, इसके कुछ भी लैंग्वेज हो सकती है, पर अगर तुमसे पूछा जाता है कि कौन से फॉर्म ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में चेक्स एंड बैलेंसेस होता है, तो तुम्हें बोलना है हॉरिजॉन्टल फॉर्म ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन या हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर ऐसा होता है। हॉरिजॉन्टल बोलना जरूरी है। एग्जाम्पल लिखोगे legislative, executive, legislature, executive, judiciary. भाई एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी इंपॉर्टेंट है सब अभी बता रहा हूं, ठीक है। चलो अब ऐसे क्वेश्चंस भैया और कहां मिलेंगे, तो और तुम्हें भाई सब जगह मिल जाएंगे, ठीक है। मैं तुम्हें ये नहीं बोलता कि सिर्फ मेरे पास ही सबसे अच्छे क्वेश्चन, देखो यार वो सब फालतू की बात होती है ना, वो सब अपने आप को सब अच्छा बताना चाहते हैं, पर मैं बिल्कुल सत्य बात बोलता हूँ, कहीं भी मिल सकते हैं। पर अगर तुम ऐसा कि डिस्ट्रैक्शन अवॉइड करना और भाई एक ही जगह से बैठ के तुम्हारी सही पढ़ाई हो जाए और तुम्हें लगता है कि नहीं है भाई इधर उधर घूमूंगा, फालतू के ऐड आएंगे, दिमाग खराब होगा, डिस्ट्रैक्शन होगा, समझ में कुछ नहीं आएगा, तो इसलिए तुम वो जो मैंने कोर्स की बात करी उसमें एनरोल कर सकते हो। उसमें तुम जब भी चैप्टर पर क्लिक करोगे तो तुम्हारी सारी चीजें पे आ जाएगी, ठीक है। वो तुम्हारी चॉइस है, तुम नहीं करना कोई दिक्कत नहीं, इस लेक्चर में तुमको बता ही रहा हूँ, ठीक है। चलो वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन, वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं कि भाई वर्टिकल, अब वर्टिकल हो गया मतलब यहां पर, यहां पर कोई भी किसी के ऊपर नहीं है ना। अब वर्टिकल मतलब कि हाँ भाई एक चीज है जो ऊपर है, मतलब ये ऐसा हो गया, मतलब ये हेड वाला हो गया, है ना। मतलब जैसे एक बॉस है, बॉस के नीचे एक मैनेजर है, मैनेजर के नीचे उसके एम्प्लॉइज हैं, है ना, उस एम्प्लॉइज के नीचे उसके इंटर्न्स हैं। तो सबसे ऊपर जो है बॉस कंपनी का मालिक हो गया, फिर उसके नीचे उसने एक मैनेजर रख रखा होगा, फिर उसके नीचे और एम्प्लॉइज होंगे। तो ऐसे टॉप टू बॉटम अप्रोच है, मतलब कि एक जो है वो बड़ा है, फिर नीचे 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 उसने दे रखी है। तो वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है, जैसे कि जैसे इंडिया है तो इंडिया के अंदर वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में कुछ पार्ट्स हैं, कुछ पार्ट स्टेट गवर्नमेंट के पास में और कुछ पार्ट डिस्ट्रिक्ट के पास में, है ना, जो छोटी गवर्नमेंट है वो। तो सेंट्रल गवर्नमेंट सबसे ऊपर होती है, फिर स्टेट गवर्नमेंट होती है, फिर लोकल गवर्नमेंट होती है, ठीक है। जैसे कि सेंट्रल, स्टेट एंड लोकल, ऐसी गवर्नमेंट को हम बोलते हैं फेडरल गवर्नमेंट। तो ऐसा फॉर्म, ये बहुत ध्यान रखना कि फेडरलिज्म या जो नेक्स्ट चैप्टर उसके अंदर पूरी डिटेल में कवर होगा, पर अभी के लिए बस इतना ध्यान रखो कि फेडरल गवर्नमेंट सिर्फ तब होती है जब एक या जब दो या दो से ज्यादा लेवल्स पे पावर डिस्ट्रीब्यूटेड हो, ठीक है। मैं लिख देता हूं टू और मोर लेवल्स में डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ठीक है, तभी हम बोलेंगे डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो इसी को मैं बोलूंगा फेडरल, ठीक है, इसी को बोलते हैं फेडरल, ठीक है। When such power distribution is uh, followed, the constitution lays power of each tier of government. इसका मतलब कि एक ही है कि भाई ऐसा नहीं होगा कि सेंटर सिर्फ अपने हिसाब से करेगा, माना वर्टिकल है पर सेंट्रल ऐसा नहीं कि बिल्कुल अंदर आ जाए, है ना। तो इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन होता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सारी चीजें लिखी होती है कि भाई ये सेंट्रल की ये पावर है, स्टेट की ये पावर है और लोकल गवर्नमेंट की ये पावर है। सेंट्रल ये काम कर सकती है, लोकल ये काम कर सकते है, स्टेट गवर्नमेंट ये काम कर सकते हैं, ठीक है। चलो अब अलग अलग फॉर्म्स ऑफ power sharing में और दो भी टाइप्स आते हैं। एक होते हैं अमंग डिफरेंट सोशल ग्रुप्स, है ना, मतलब अलग अलग सोशल, जैसे कि बेल्जियम के अंदर कम्युनिटी गवर्नमेंट बनी थी ना कि भाई फ्रेंच वालों की, डच वालों की, तो उनके बीच में कुछ पावर डिस्ट्रीब्यूटेड थी कि भाई फ्रेंच वालों को ये पावर है, डच वालों को ये पावर है और इनके आपस में ये पावर है, इक्वल पावर है, इस टाइप से, ठीक है। जैसे कि लिंग्विस्टिक एथनिक ग्रुप, मान लो कि एक लैंग्वेज, मान लो मैं मैं और मेरे शहर में बहुत सारे लोग एक लैंग्वेज बोलते हैं, तो हम अपना एक लैंग्वेज लिंग्विस्टिक ग्रुप बना लेंगे और हमारे ग्रुप को एक पावर डिवाइड हो जाएगी गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है, कि भाई सरकार ने हमें ये पावर दे रखी है कि हम इतना कर सकते हैं, मतलब हमारी मर्जी से लेट से कोई स्कूल खोल सकते हैं, कोई बैंक वगैरह कर लिया, इस टाइप से, ठीक है। तो इसको अमंग डिफरेंट सोशल ग्रुप्स हो जाता है। दूसरा है among political parties, pressure groups and movements, ठीक है। तो अमंग पॉलिटिकल पार्टीज, तो पावर कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगी अमंग पॉलिटिकल पार्टीज, वो तो हमने देखा ही है, है ना। हम एक कोalition गवर्नमेंट भी देखते हैं बहुत सारा, ठीक है, जैसे कि कोalition गवर्नमेंट, मान लो कि गठबंधन की सरकार, जैसे अभी ये तो पूर्ण बहुमत की सरकार है जो बीजेपी के, पर इससे पहले सरकार कैसे होती थी कि मान लो कि किसी को, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल छह सौ सीट्स, एग्जाम्पल दे रहा हूं, बिल्कुल एग्जाम्पल दे रहा हूं, don't quote me on this, ताकि तुमको सिंपल समझ में आए, ठीक है। 600 सीट्स हैं पार्लियामेंट के अंदर, अब उनमें से सरकार किसकी बनेगी, जिसकी 50% से ज्यादा सीट्स होंगी, मतलब 300 ज्यादा होगी। अब मान लो एक पार्टी के है 280 और दूसरी के है 270 और बाकी की और कम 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 है, तो क्या 300 से ऊपर कोई एक ऐसा है कि जिसकी बिल्कुल प्रॉपर मेजोरिटी हो नहीं, है ना। तो ये दोनों जो हैं, इन दोनों में क्या होगा कि ये दोनों एक गठबंधन कर लेंगे आने जो छोटी सरकार है उनके साथ में, मतलब लोकल गवर्नमेंट के साथ में। तो मैंने एक एमएलए कोई छोटी किसी लोकल गवर्नमेंट से उठा लिया तो मेरे 281 हो गए, ऐसे कर करके मैं थोड़े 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 बढ़ा दूंगा, ठीक है। तो बेसिकली बस जिस्ट देना चाह रहा हूं इस बात का कि हम ऐसे पावर शेयर कर सकते हैं अमंग डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज। तो इससे क्या होगा कि अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में पावर शेयर है। फिर प्रेशर ग्रुप्स में कर सकते हैं, है ना, जैसे इंटरेस्ट ग्रुप बनते हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट, फार्मर। जैसे मान लो कि मैं एक इंडस्ट्रियलिस्ट हूं, तो मैंने क्या किया, मैंने मैंने जैसे सौ इंडस्ट्रियलिस्ट ढूंढे जो बड़ी बड़ी फैक्ट्री चला रहे हैं और मैंने सबको साथ में जोड़ के एक वो बना लिया। तुम देखोगे हर चीज की एसोसिएशन होती है इंडिया के अंदर, टेलीकॉम एसोसिएशन होती है, है ना, इंडस्ट्रियल लोगों की एसोसिएशन होती है, डेंटिस्ट एसोसिएशन होती है, आईडीए होता है, मतलब इंडियन डेंटिस्ट या डेंटल एसोसिएशन। तो ये क्या करते हैं, अपनी एक एसोसिएशन बना ली और एज ए एसोसिएशन उनको कुछ पावर्स मिल जाती है कि भाई तुम अपने अपने इवेंट करा सकते हो, अपने लिए कुछ ये चीजें कर सकते हो, है ना, ये चीजों का ग्रांट मिल जाएगा तुमको। तो वो सारी चीजें उसमें भी पावर शेयर उनको हो जाती है, ठीक है। Sharing power among various movement groups, है ना। अब जैसे कोई प्रेशर ग्रुप है जो सरकार के ऊपर प्रेशर डालने का काम करता है, है ना, तो उसको भी कुछ पावर्स रहती है कि भैया आप अपने अपने लिए ये ये चीजें कर सकते हो, ठीक है। चलो, तो अब तुम्हें एक चीज सोचनी है कि क्या कब तुमने ऐसा देखा कि पहली बात तो पॉलिटिकल पार्टीज में पावर शेयर हुई हो, और दूसरा इंडिया के अंदर पावर हॉरिजॉन्टली शेयर होती है कि वर्टिकली शेयर होती है, तुम्हें बताना है। तो that being said, जो क्विक सा जिस्ट वाला चैप्टर था जिसके अंदर तुम्हें मैंने तुम्हारा पूरा कंसेप्ट करा करा दिया है, वो हो चुका है खत्म। अगेन डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा तबाही कोर्स की। और अगर तुम लोग चैनल को SUBSCRIBE किया तो भाई तो क्या कर रहे हो यार, कहां थे अभी तक, क्या क्या कर रहे हो जीवन के साथ में। ये जो है ये यूट्यूब पे सबसे तगड़ा चैनल है तुम्हारी क्लास दसवीं के लिए, जो कि पिछले दो साल में हमने प्रूव भी किया है। और कोई ऐसा टीचर जैसी बात नहीं बता कि एक एक स्लाइड की एक एक लाइन रीड करें, नहीं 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 नहीं, बिल्कुल दोस्त वाली भाई वाली भावना है, क्योंकि हम तुम्हारे दिल की बात समझते हैं, ठीक है। तुमको कोई बहुत ज्यादा मजा तो आदमी नहीं पड़ता है, पर अगर तुमको कोई ऐसा तुम्हारे भाई जैसे दोस्त जैसे बता दे कंधे में हाथ डाल के कि भाई इसको ऐसे फंडे से याद कर, इसको ऐसे याद कर, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये वाली चीज याद कर लेना जैसे मैंने बताया, तो तुम्हें मजा आ जाता है। तो वही चीज हम फॉलो करते हैं चैनल के ऊपर, ठीक है। मुझे Instagram फॉलो नहीं किया तो एट the rate कौन जाके मुझे Instagram फॉलो कर लो। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहो, खेलते रहो, मुस्कुराते रहो। गुड बाय, टेक केयर, Jai Hind, Vande Mataram.